कि क्वेशन नंबर थर्टीन आप देखेंगे कि यह वेवान स्ट्रिंग से रिलेटेड़ है एक्षिल में वेवान स्ट्रिंग और एलास्टिसीटी का जो कॉंसेप्ट है उसको मिक्स करके यह जो है सवाल बनाया गया है इसमें कहा गया है तो यह स्ट्रेट वाइड इज नाइन टी मीटर पर सेकेंड बीच में ब्रैकेट में जो वाइर है उसकी परपर्टी बताई गी है मास है 6 ग्राम लेंध है 60 सेंटिमेटर एरिया प्रोस सेक्षन है 1 मिलिमेटर स्कॉयर इव यंग्स मॉडूलस ओफ वाइड इज 16 इंटू 10 पर 11 नूटन पर मिटर स्कॉयर देन वी हग तो फाइंड एक्स्टेंशन ओफ वाइर फ्रो ओबर इट्स नेचुरल लेंथ वी इज एक्वल टू अंडर रूट एफ बाई मिव अगर दोनों साइड में स्कॉयर कर देंगे तो वी स्कॉयर हो जागा एफ बाई मिव तो इसको में लोग ऐसे रहने देते हैं एक एलास्टिसीटी का कॉंसेट होता है जिसमें लों कहते हैं कि यो यंग्स मोडूलस होता है वो होता है स्ट्रेस डिवाइड़ बाई स्ट्रेण स्ट्रेस को लिखते हैं फोर्स और यूनिट एरिया स्ट्रें होता है चेंज इन लेंथ वाई ओर इजिनल लेंथ तो यहां से एफ का वैलू अबर फाइंड करेंगे तो यहां आएगा य डेल्टा एल डिवाइड़ ने इस एफ का वैलू यहां पर स्ब्सीut करेंगे तो वी स्ट्रेस का वैलू आयगा 1 बाई मूऍ इन्टू वन बाई म्यू और फ दो यहां से सप्शिट करेंगे y a delta l y l अब जो mu है mu होता है linear density इसको हम लोग mass current length substitute कर सकते हैं तो यह हो जाएगा 1 y mass current length into y a delta l y l देखेंगे यह l और यह l cancel हो गया तो यहां से delta l का value calculate किया जा सकता है यह term जो है इनको ले जाएंगे right hand side में तो यह आएगा mv square divided by young's modulus into area तो यह कितना आएगा mass देखेंगे दिया गया है 6 gram तो 6 into 10 power minus 3 kg हो जाएगा speed दिया गया है 90 meter per second तो 90 का square कर सकते हैं young's modulus दिया गया है 16 into 10 to power 11 और area of cross section दिया गया 1 mm square यानी 10 to the power minus 6 meter square जब आप इसको solve करेंगे जब इसको आप solve करेंगे तो यह आजाया करेंगे 3 into 10 to the power minus 5 यानी point यह पॉइंट यह पॉइंट यह मीटर में हो गया 0.03 mm यह आजाएगा है ना तो यहाँ पर देखेंगे कि जो option 3 है यह correct option आएगा करेंगे, इसको अलो म्हाँ है झसके दो करबो कि एका जङएपा